नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। यदि आपका विरोधी बहुत ज्यादा ताकतवर हो, बहुत पैसे वाला हो, संपन्न हो, हथियार हो, रणनीतियां हो, करप्ट भी हो, अब अब कौन सी ऐसी रणनीति होगी जिससे आप उसे हरा पाएंगे? यहां पर आचार्य चाणक्य की एक खास रणनीति मैं आपको बताने जा रहा हूं। विरोधी चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो, कितना ही पावरफुल क्यों ना हो, कितना ही पैसे वाला क्यों ना हो, आप उसे हरा पाएंगे। दो चीजें ध्यान रखिए। एक तो चंद्रगुप्त ने पूछा गुरुदेव से, गुरुदेव धनानंद तो करप्ट है, क्रिमिनल है, हथियार है, पैसा है, सेना है, हम सीधे सच्चे लोग कैसे हराएंगे धनानंद को और कैसे लड़ेंगे धनानंद से? गुरुदेव ने बड़ा बढ़िया जवाब दिया और ये जवाब मुझे लगता है आचार्य चाणक्य ही दे सकते थे और कोई नहीं दे सकता था। गुरुदेव ने क्या कहा? गुरुदेव कहते हैं चंद्रगुप्त, यदि तुम्हारा दुश्मन करप्ट है, यदि उसके हथियार करप्ट हैं, यदि उसकी रणनीतियां करप्ट हैं, तो तुम्हारे भी हथियार करप्ट होंगे, तुम्हारी भी रणनीतियां करप्ट होंगी, लेकिन तुम्हारे उद्देश्य करप्ट नहीं होने चाहिए। जिस उद्देश्य के लिए तुम लड़ाई लड़ रहे हो वो करप्ट नहीं होना चाहिए। रास्ते तो वही होंगे, उन्हीं रास्तों से चलकर उसको हराया जा सकता है। अब अब जो गांधीयन थॉट को मानते हैं, गांधी जी को मानते हैं, गांधी जी का विचार क्या था? गांधी जी ने कहा कि रास्ते भी सही होने चाहिए, मंजिल भी सही होनी चाहिए, और यदि गलत रास्तों पर चलकर सही उद्देश्य भी अपना लिया गया तो वो उद्देश्य किसी काम का नहीं है, वो उद्देश्य अपवित्र हो जाएगा। बट मुझे लगता है कि गांधी जी राजनीति के व्यक्ति नहीं थे। अगर गांधी जी को कोई राजनेता मानता है ना, तो मैं समझता हूं उसकी राजनीति समझ कम है। गांधी जी तो मुझे लगता है राजनीति के शिकार रहे गांधी जी तो। गांधी जी के ऊपर राजनीति हो गई, उनका नाम के ऊपर राजनीति हो गई, उनका नाम यूज हो गया, उन्हें पता ही नहीं चला कि गांधी जी के ऊपर राजनीति हुई है। राजनीति के ज्ञाता या राजनीति के महान लीडरों में गांधी जी को मैं नहीं मानता। वो एक समाज सेवक थे, बहुत अच्छे। उनसे पूछा गया क्या आप समाज सेवक हैं या राजनेता? तो उन्होंने कहा मैं वो राजनेता हूं जो समाज सेवा करता है, लेकिन उनका समाज सेवा का पक्ष ज्यादा बड़ा था भला बजाय के राजनीति के। इसलिए मैं कहता हूं कि वो राजनीति के सफल व्यक्ति नहीं रहे। या राजनीति में अगर आपको आगे बढ़ना है तो गांधी के विचारों पर चलिए, गांधी के विचारों को फॉलो करिए, लेकिन राजनीति की रणनीतियों के लिए गांधी को फॉलो मत करिए, क्योंकि गांधी की रणनीतियां कब काम आएंगी? जब राजनीति आदर्श हो, जब आपका विरोधी बिल्कुल आदर्श विरोधी हो, जो उसूलों के साथ लड़ाई लड़ने वाला हो। और वर्तमान राजनेता, वर्तमान राजनेताओं के लिए कोई उसूल नहीं है साहब। मैं उनके साथ काम करता हूं, मैं देखता हूं वो किसी भी हद तक जाने को तैयार होते हैं चुनाव जीतने के लिए। लोग कहते हैं ना, ये एलिगेशन नहीं लगाना, लालचन नहीं लगाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, उनके लिए कुछ भी नहीं है लिमिट, कुछ भी करेंगे वो। क्यों? क्योंकि उन्हें सिर्फ और सिर्फ अपनी जीत से मतलब होता है। और जीत के बाद क्या है? अगली जीत की तैयारी। मतलब अभी चुनाव लड़ा 2019 का, अब 2024 की तैयारी शुरू कर दी। जीत गए तो भी शुरू कर दी, हार गए तो भी शुरू कर दी। नेता हमेशा चुनाव मोड में ही रहता है। अब अब अगर विरोधी ज्यादा पावरफुल है तो पहली बात तो आपको समझ में आएगी कि आपको भी कुछ थोड़ा बहुत उसके रास्तों पर चलना पड़ेगा। अगर वो लड़ने आ रहा है तो मैं वो ट्रेनर नहीं हूं भाई और ना मेरे गुरुदेव ऐसे थे कि सामने वाला तलवार लेकर के आएगा और मैं तुम्हें कहूँ कि नंगे हाथ चले जाना है, फिर क्या होगा? वो गर्दन काट देगा भाई। वो आज वाला वो विरोधी नहीं है कि सामने वाला तलवार लाएगा, आप नंगे हाथों के तो कहेगा नहीं यार अब मैं इसको तलवार फेंक देता हूँ और हाथों से लड़ेंगे, नहीं, वो तलवार मार देगा, वो गोली भी मार सकता है। तो क्या करना, मैं वो ट्रेनर हूं, मैं सिखा रहा हूं तुम्हें, तलवार तुम भी लेकर जाना, पहला वार मत करना, लेकिन अगर सामने वाला वार कर दे तो ऐसा वार करना सर धड़ से अलग हो जाना चाहिए, लगना चाहिए किससे पंगा ले लिया साहब। हाँ, और आचार्य चाणक्य कहते हैं कि जंगल में जाओ तो जाकर देख लो, वहां जाकर युद्ध में लड़ने जाओ, राजनीति में जाओ तो इतने सीधे मत बनना, जंगल में जाकर देखो सीधे पेड़ सबसे पहले काटे जाते हैं, टेढ़े तो पेड़ भी छोड़ देते हैं, बंदे से कौन पंगा लेगा साहब। तो आप तैयार रहिए युद्ध लड़ने के लिए, क्योंकि आप युद्ध लड़ने जा रहे हैं। अब मान लीजिए दुश्मन पावरफुल है, पैसे वाला है, दबंग है, हथियार है, सेनाएं हैं, सब कुछ है, आपके पास कुछ नहीं है, सीधे सच्चे हैं, तो क्या करिए, आचार्य चाणक्य का फॉर्मूला अप्लाई करिए, जैसे उन्होंने धनानंद को हराने के लिए किया। क्या किया उन्होंने? सबसे पहले चंद्रगुप्त को मेंटली प्रिपेयर किया। पहले तो तुम इस बड़ी लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ। और गुरुदेव ने कहा किसी भी पहाड़ पर चढ़ने में उतनी थकान नहीं होती है जितनी थकान ये सोचने में होती है कि इस पहाड़ को चढ़ना है। किसी भी बड़े नेता को हराने में ज़्यादा शक्ति नहीं लगती है, केवल शक्ति इस बात में लगती है सोचने में कि इसे हराना है, हराया जा सकता है कि नहीं हराया जा सकता। तो क्या करो, मेंटली प्रिपेयर करो, सोचना बंद करो और युद्ध की तैयारी करो। क्यों? क्योंकि जितना समय सोचने में ज्यादा लगाओगे उतना तुम्हारे दिमाग पर हावी होगा, और जब सामने वाला विरोधी आपके ऊपर हावी हो गया तो आपको उसको हराना मुश्किल हो जाएगा। सोचना बंद करो, काम पर लगो और संसाधन इकट्ठे करो। जब जब धनानंद को हराने की बारी थी, वैसे तो मैं वीडियो बनाऊंगा इस पर पूरा के सात साल में कैसे नंद वंश का अंत कर दिया आचार्य चाणक्य ने, मात्र तेरह साल के बच्चे को साथ लेकर के। तो उसमें सिखाऊंगा कैसे कैसे जनपदों को इकट्ठा किया गया, कैसे कैसे समर्थन जुटाया गया। लेकिन क्या करो, दुश्मन के दुश्मन दोस्त होता है, पहले इस रणनीति को अपनाओ। उसके दुश्मन कौन है, कौन कौन है जो उसके विरोधी हैं, कौन कौन है जो उस पर मौका ढूंढ रहे हैं हराने का या उस पर बदला लेने का, लेकिन ले नहीं पा रहे, उनसे बातचीत करनी शुरू करो। और बातचीत कब करोगे? राजा से राजा बात करता है, पहले खुद राजा बनो। जब चंद्रू बात करने गए रियासतों से तो लोगों ने क्या कहा, आप कौन है? कि जी ऐसे ऐसे एक राजा थे पूर्व में, उनके पुत्र हैं और इनकी माँ तो दासी रही हैं। तो उन्होंने कहा भाई दासी पुत्र से हम क्या बात करेंगे, अभी तो कहीं के राजा नहीं है ना। आचार्य चाणक्य कोई बात समझ में आई। उन्होंने क्या कहा, पहले एक छोटा सा कबीला तैयार किया गया, वहां के लोगों पर जो अत्याचार हो रहा था उन अत्याचारों से उनकी मदद की गई, उनको बचाया गया, और फिर फिर वहां से चंद्रगुप्त का राज, चंद्रगुप्त का राज्याभिषेक करके राजा बनाया गया, एक छोटी सी छोटे से गांव का, कुछ गांव का। अब क्या हुआ, वो राजा बन गए। अब राजा राजा से बात करें, अच्छा छोटा राजा या बड़ा राजा, उससे फर्क नहीं पड़ता, अब राजा बन गए। अब उन्होंने बताया कि ये इस पर्टिकुलर रियासत के इतने गांव के राजा हैं, अब ये बात करने आए हैं और ये अखंड भारत का सपना देख रहे हैं।
अब सबने पूछा, भाई क्या रणनीति है आपके पास? अब बात बातचीत शुरू हो गई, कम से कम लेवल पे आ गए ना, प्लेटफॉर्म मिल गया। अब आप बातचीत कर सकते हैं, राजा राजा से बात करें तो पहले क्या करो, अपने आप को संगठित करो, अपने आप को इस लेवल पे लाओ। आप कौन है? आप कहेंगे मैं एक साधारण व्यक्ति हूँ, कोई नहीं मानेगा। आप बताइए, मैं एक पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हूँ, मैं पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ, मैं संयोजक हूँ, संगठक हूँ, मेरा संगठन देश के दस राज्यों में, पंद्रह राज्यों में काम कर रहा है। अब अब टक्कर पे बात होगी, अब बात होगी, चाहे छोटा है या बड़ा है कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पद आ गया। अब बड़े पद का व्यक्ति बड़े पद से आराम से बात कर सकता है, महासचिव महासचिव से बात कर सकता है, छोटी पार्टी का बड़ी पार्टी का फर्क नहीं पड़ता। अब जब जब आप इस लेवल पर आ गए, अब क्या करो, अब अपनी स्ट्रेंथ को बड़ा करते रहो और जो लोग आपका साथ दें ठीक, ना साथ दें तो उन्हें कम से कम ये इतना कन्विंस कर दो कि वो उसका साथ ना दे, विरोधी का साथ ना दे। अब क्या हुआ, हो सकता है आपका दुश्मन उसका भी दुश्मन हो, लेकिन वो उसका साथ मिल जाए तो इतनी इतनी दोस्ती कम से कम आपस में कर लो कि वो अगर आपका साथ ना दे तो उसका साथ ना दे, और अगर न्यूट्रल हो गया तो भी आपकी जीत है, और अगर वो आपकी फिर में आ गया तो आपकी जीत है ही। अब अब युद्ध के लिए माहौल तैयार करो, सिचुएशन तैयार करो, और सिचुएशन हमेशा जन समर्थन से हासिल होता है। सब खाना चाहिए होगा कहां से आएगा, जनता से आएगा ना। आपको सपोर्ट कहां से आएगा, सेना कहां से आएगी, लोग कहां से आएंगे, सब नीचे से आएंगे। अब जन जनसंपर्क अभियान में लगो, उन लोगों को आइडेंटिफाई करो चुन करके, जिन लोगों के साथ कुछ गलत हुआ है, दुर्व्यवहार हो रहा है, जो परेशान है, पीड़ित है, शोषित है, वंचित है, उन उन ग्रुप्स को आइडेंटिफाई करना शुरू करो। उन ग्रुप के लीडर से बात करनी शुरू करो, उनके वो जो नेता स्टेब्लिश है उनसे बात करो, उनसे मिलो, अपनी बात रखो, अपनी बात रख करके उनको कन्विंस करने की कोशिश करो। उनका कोई पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा हो जिसे ऐड ऑन करना हो उसे भी ऐड करो, उनका कोई नेता ऐसा हो जिसे ऐड करना हो ऐड करो। झंडा एक ही होगा, अपनी पार्टी अपना संगठन, उसके नीचे सबको इकट्ठा करो। अपनी पार्टी के लोगों के साथ दूसरे लोग आना चाहे आए, दूसरे ग्रुप के लोग, और अभी तो राजनीति में देख रहे हैं आप, बड़ी बड़ी पार्टियों के लोग छोड़कर दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, विरोधी पक्ष को हल्का कर देते हैं। हाँ, ये सब चलेगा। अभी क्या हुआ, आहिस्ता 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 आपका खेमा बड़ा होता जा रहा है। और जब जब आपका खेमा बड़ा हो जाता है तो अब अब सामने वाला चाहे कितना ही ताकतवर हो, कितना ही बड़ा हो, वो आपको हल्के में नहीं लेगा। और अगर हल्के में लेगा तो ये उसकी भारी भूल होगी। मैं अक्सर जब मैं ट्रेनिंग में सिखाता हूं ना, तो राजनीति में जो भूलें हुई हैं उसमें एक बड़ी भूल होती है अपने विरोधी को हल्के में आंकना। एक चींटी है ना छोटी सी, अगर वो हाथी की सूंड में चली जाए तो क्या करती है, पूरी हालत खराब कर देती है। तो विरोधी कोई भी हो, कितना ही हल्का हो, उसे हल्के में नहीं लेना। लेकिन जब आप हल्के थे, सामने वाला आपको हल्के में ले रहा था, आज आप बड़े हो गए, अब भी आपको हल्के में ले रहा है, तो ये उसकी भूल है। इसका नुकसान उसे होगा, इसका खामियाजा उसे युद्ध में या चुनाव में भुगतना पड़ेगा। राजनीति में जब इस तरह से आप काम करेंगे, आचार्य चाणक्य की इस रणनीति को अपनाएंगे, तो चाहे सामने कितना ही पावरफुल हो, कितना ही पैसे वाला हो, कितना ही ताकतवर व्यक्ति हो, उसे आसानी से हरा पाएंगे, उसकी जड़ों को हिला पाएंगे आप। और जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि पहली बार में आप उसको पूरी तरह से खत्म कर दें। वैसे तो आचार्य चाणक्य की रणनीति यही है, दुश्मन का समूल नाश, पूरी तरह से जड़ से मिटा दो उसे। क्यों? क्योंकि वो फिर दोबारा ना खड़ा हो पाए।
एक घटना है, आचार्य चाणक्य जा रहे थे, उनके पैर में कांटा चुभ गया, उनके शिष्य उनके साथ थे। उन्होंने अपने शिष्य को बोला, जाओ मट्ठा लेकर के आओ दुकान से। लगा गुरुदेव के पैर में कांटा चुभ गया, मट्ठा मंगा रहे हैं, क्यों? शायद गुरुदेव को मट्ठा पीने का मन है। मंगाया और वो पेड़ की जड़ में डाल दिया, उस कांटे के पेड़ की जड़ में। तो गुरुदेव के शिष्यों ने पूछा, गुरुदेव ये क्या किया, अब ये तो पेड़ मर जाएगा, मट्ठा डाल दिया आपने जड़ में। कह रहा इसलिए डाल दिया कि ताकि ये दोबारा किसी और के पैर में ना चुभ पाए। आज आज इसकी इतनी हिम्मत हुई है, पैर में कांटा बन के चुभ रहा है, कल ये और बड़ा होगा, इसको यहीं ख़त्म करो, जड़ से नाश करो इसका। बट फिर भी राजनीति में तो जड़ से नाश नहीं किया जा सकता किसी का। हाँ, उसकी राजनीति को ख़त्म किया जा सकता है। कैसे? उसकी क्रेडिबिलिटी ख़त्म करके। और ये सीखिए, भाजपा से सीखिए, भाजपा से ये सीखने को मिलेगा। और भाजपा से भी नहीं तो नरेंद्र मोदी जी से खासकर से ये सीखिए किस तरह से कांग्रेस की क्रेडिबिलिटी को ख़त्म किया गया। क्या सारे कांग्रेस के नेता करप्ट हैं? नहीं। क्या सारे नेता भेदभाव करते हैं? नहीं। लेकिन आज जनता की नज़रों में क्या इमेज चली गई? कांग्रेस मतलब करप्ट, कांग्रेस मतलब भाई भतीजावाद, कांग्रेस मतलब जातिवाद, कांग्रेस मतलब दंगे। इसमें कामयाबी हो गई। तो ये क्या हो रहा है? समूल नाश हो रहा है, आहिस्ता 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 उसकी जड़ें खत्म हो रही हैं। इस इस तरह से अपने विरोधी से लड़ा जा सकता है। और अगर जितनी भी पार्टियां आज हैं, अगर वो भी सोच लेती कांग्रेस बहुत बड़ी पार्टी है, उससे नहीं लड़ पाएंगे, तो शायद वो स्टैब्लिश नहीं होती, भाजपा होती नहीं। आज अगर भाजपा है, कांग्रेस है या बाकी दल हैं, तो इसका मतलब उन्होंने सोचा ना वो हरा सकते हैं। आप भी सोचिए, इनको भी हराया जा सकता है जो वर्तमान में बैठे हैं। धनानंद हैं ये लोग, मुझे मालूम है, ये धनानंद हैं, पैसे से, आ, हर चीज़ से, संसाधनों से लोग हैं इनके पास, रणनीतियाँ हैं, पैसा है, संसाधन है, लेकिन अच्छी रणनीति बनाकर हरा सकते हैं इनको। बस भरोसा करिए, खुद पर भरोसा करिए, अपने ऊपर भरोसा करिए और ये विश्वास करिए कि उस परमपिता परमात्मा ने कुछ बड़ा करने के लिए आपको इस धरती पर भेजा है। और यदि यदि अंदर से आवाज़ आए, यदि आपके अंतरात्मा की आवाज़ हो कि आप वाकई कुछ बड़ा करने के लिए इस धरती पर आए हैं, वाकई कुछ ऐसा करने के लिए आए हैं जो सदियों तक याद किया जाएगा, वाकई कुछ ऐसा जो आने वाली पीढ़ियों को पढ़ाया जाएगा, तो आप सही जगह हैं। आइए साथ मिलकर काम करेंगे इस राष्ट्र निर्माण के लिए, भारत की राजनीति को बदलने के लिए। आज के लिए इतना ही। आगे किसी और रणनीति पर आपसे बात करूंगा। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।